मिर्ची तरका में आप सभी का स्वागत है आज मैं बेशन के सब्जी बनाने जा रहे हैं देख सकते हैं अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा लाइक कर दिजिएगा और एक कटोरी देखिए यह बेशन है इसी का मैं आज मचली वाली सब्जी बनाओंगी जिस तरीके से सर्षो मसाले वाली मचली बनती है उसी तरीके से आज ये बेशन के सब्जी बनाओंगी सर्षो वाली जैसे कि आप लोग मचली बनाते हैं तो मचली बनाने के लिए सर्षो मसाला डालते हैं उसी तरीके से बनाना है अगर इस तरीके से यहां पर थोड़ी सी नमक डाल देना है, थोड़ी सी हल्दी और मिला लेना है, इस तरीके से, इस तरीके से कोल त्यार कर लेना है, ज्यादा गाड़ी भी नहीं करनी है, और ज्यादा पतली भी नहीं करना है, इस तरीके से गोल त्यार कर लेना है, अब चाहें चमच से भी बोल सकते हैं, किसी भी तरीके से आप इसको गोल को बना सकते हैं, इस तरीके से बना देना है, तावा लेना है और तावा में आप तेल डाल देना है कि जब सब्जी कुछ नहीं राती है तो जट्चना आप फटा-फट तुरंग बना सकने है तल्किसी इस तरीके से तेल देना है और मिला देना है इस तरीके से और जब घुल तियार की थी नहीं उसको इसमें तावे पर डाल देना है इस तरीके से इस तरीके से आप जैसा चाहिए आप वेशा बना सकते हैं या तो आप उबाल के भी बना सकते हैं इस तरीके से पतली सी बन जाती है देखिए इसको इस तरीके से आप पलट के दबा देना है इस तरीके से इस पोड़ी से मेरे आप देजी मेरा देजी पिसंद का सबजी ये वाली मसाला है देख सकते हैं सल्सो है और ये तीन पिस मिर्ची है लसुन है और धन्या है क्योंकि इस मसाले में मैं केवल सर्सो में ही बना रही हूँ सर्सो मसाला इसको बोलते हैं और इसी में ही सबजी बनाऊंगी मैं बेसंगी क्योंकि मुझे बनाना है मचली की तरह और अगर सर्सो वाली अगर बना रहे हैं तो सर्सो उसमें जवरत पड़ती है थोड़ी सी जाती, क्योंकि इसमें कुछ गरम मसाला रगारा नहीं पड़ती है, तो इसलिए इसमें सर्सो रखना जरूरी होती है, इसलिए अब देख सकते हैं, यह मसाले है, यह देख सकते हैं, तेल मेरी गरम हो चुकी है, अब मैं सर्सो और मिर्चा को तड़का लगा दूं यह देख सकते हैं, मैं थोड़ी सी हल्दी डाल देना है, थोड़ी सी काला नमक ताकि चटपटी बन सके, थोड़ी सी इसमें डाल देना देखें, लाल कास्मेरी मेर्च, ताकि मेरी जो कलर है वह अच्छी लगें, और इसमें थोड़ी सी कसूरी मेर्ची डाल देना है, अब चाहे टो टमाटर कट करके डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर पीस करके डाली हूँ, मताले मेरे तेज छोड़ चुकी है, अब मैं इसमें थोड़ी ची पाने डाल देती हूँ, जब तक मेरी यह तरी खोल रही है, तब तक मैं बैसन को छिल्की जो बनाई हूँ, मैं उसको कट कर लेती हूँ, इस तरीके से देख सकते हैं, कि पीसिस में कट कर लेना है, अब इस तरीके से आपको कट कर लेना है, जट पड बन जाती है, देल नहीं लगती है बनने में, इस तरीके के सब्जी में, इस तरीके से पीसिस में कट कर लेना है, मैं तरी भी देख सकते हैं, खौल गई है, अब मैं इसमें डाल दूँगे, देख सकते हैं, इस तरीके से पीसिस बन जाती है, इस सब्जी को बनाने के लिए देर भी नहीं लगती है, जितनी देर आपको मसाला में लगेगी भूने में और पिष्णे में, बस उतने ही देर लगती है, इस सब्जी को बनाने में, इस से ज़्यादा नहीं लगती है, क्योंकि इस सब्जी को बनाने के लिए टाइम ही नहीं लगती है, फटा-फट बन जाती है, देर तो जरा भी नहीं लगती है, देखे सब्जी बनके त्यार है, मैं खाली कर लेती हूँ, यह देख सकते हैं, सब्जी मेरे बनके त्यार हो गई है, मैं खाली कर ली हूँ, चैनल को जरूर सस्क्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, और इस तरीके के सब्जी जड़ पट बना करके आप किसी को भी खिला सकते हैं, तुरंद जल बाजी में बन जाती है, आपके पास स यह नहीं है